नमस्कार दोस्तों, मैं पायलट सुमित एक बार फिर से आप सभी के सामने एक नई वीडियो, एक नई जानकारी के साथ। तो दोस्तों, आज की हमारी जो वीडियो है वो रेलवे के Goods Guard की सैलरी को दिखाने के लिए है और Goods Guard या एएलपी दोनों का काम ट्रेन वर्क करने के लिए होता है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो दोनों को केएमए यानी कि किलोमीटर अलाउंसेस दिया जाता है। तो यहाँ पे मैं सिर्फ Goods Guard की सैलरी स्लिप की ही बात करूँगा, एएलपी की सैलरी स्लिप को लेकर मैं वीडियो बना चुका हूँ तो उसको एक बार देख लीजिएगा। दूसरी तरफ बात कर ली जाए तो Goods Guard की जो सैलरी होती है वो एएलपी की सैलरी से ज़्यादा होती है। उसकी मुख्य वजह यही है कि एएलपी के बेसिक और केएमए यानी किलोमीटर अलाउंसेस Goods Guard की बेसिक और केएमए यानी किलोमीटर अलाउंसेस से कम होते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपके सामने जो मैं सैलरी स्लिप Goods Guard की रख रहा हूँ वह एक आफ्टर ज्वाइनिंग सैलरी स्लिप है, यानी कि वह Goods Guard जिसने ट्रेनिंग के बाद में लाइन पे काम किया, यानी फर्स्ट मंथ समझ लीजिए उसके पहले महीने की सैलरी स्लिप जिस मंथ उसने ट्रेन वर्क किया है। क्योंकि इस तरह की payslip बहुत ही मुश्किल से आपको मिल पाएगी, तो ये वीडियो मैं सिर्फ और सिर्फ उसी payslip के ऊपर दिखा रहा हूँ कि आपको पता चल सके कि सैलरी कितनी है आफ्टर वर्किंग, ठीक है, ट्रेन वर्किंग में। तो चलिए बेसिक पॉइंट्स पे आते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं तो इसमें ग्रॉस पे अट्ठावन हज़ार छः सौ अट्ठानवे रुपये, यानी कि कुल मिला के पूरे महीने की जो टोटल सैलरी है वो अट्ठावन हज़ार छः सौ अट्ठानवे रुपये है। और यहाँ पे अगर नेट पे यानी कि कटौती के बाद की अगर सैलरी की बात की जाए तो वह यहाँ पे बनती है अट्ठावन हज़ार छः सौ अट्ठारह रुपये, यानी कि टोटल सैलरी तो आप समझ गए कि अट्ठावन हज़ार छः सौ अट्ठानवे रुपये। मेन चीज़ समझने वाली यही थी कि इतनी सैलरी तो बननी है, ठीक। उसके बाद अट्ठावन हज़ार छः सौ अठारह रुपये आफ्टर डिडक्शन के बाद हो गई। अब हम वन बाई वन पूरी सैलरी को देख लेते हैं। यह सैलरी आफ्टर ज्वाइनिंग के बाद की है, क्योंकि सैलरी स्लिप को अगर देखते हैं तो यहाँ बेसिक पे उनतीस हज़ार दो सौ रुपये है, जो कि Goods Guard की स्टार्टिंग बेसिक होती है। और दूसरी तरफ कटौती को अगर देखें तो यहाँ आपको एनपीएस की कटौती नहीं दिखाई देती, क्योंकि ज्वाइनिंग करने का जब आप अपने हेडक्वार्टर पर आते हैं तो उसका एक प्रोसेस होता है फॉर्म फिलअप करना, उसके बाद में आपको एनपीएस की एक नंबर मिल जाता है, तो वो आपके नियरेस्ट आपको थ्री मंथ भी मान सकते हो, उतना टाइम लग जाता है। तो स्टार्टिंग के कुछ मंथ तक आपकी एनपीएस की कटौती भी नहीं होती, तो आपको यहाँ पे ईजिली तौर पे ये बात आप समझ सकते हैं कि ये सैलरी स्लिप उस मंथ के जिस मंथ उसने ज्वाइनिंग के बाद ट्रेन वर्क किया है। अब हम यहाँ पर सेवेंथ पे मैट्रिक्स को देखते हैं। उसमें आप लेवल फिफ्थ जो कि पेमेंट बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ की है और ग्रेड पर अट्ठाईस सौ की पोस्ट है, तो इसकी स्टार्टिंग सैलरी उनतीस हज़ार दो सौ है और यह बेसिक आपको इस payslip में दिखाई दे रही है, यानी कि आफ्टर ज्वाइनिंग ड्यूटी करने के बाद आपको लगभग साठ हज़ार या उससे ज़्यादा की टोटल सैलरी मिलेगी। अब हम बाकी के अलाउंसेस को भी देख लेते हैं।
बेसिक पे उनतीस हज़ार दो सौ रुपये, अलाउंसेस तीन हज़ार चार सौ सोलह रुपये, हाउस रेंट अलाउंसेस नौ हज़ार एक सौ दस रुपये। हाउस रेंट जो है आपकी पोस्टिंग स्टेशन पर डिपेंड करता है कि वह एक्स श्रेणी, वाई श्रेणी, जेड श्रेणी किस श्रेणी में है, यानी कि वहाँ का जो house rent allowances H R A है आठ परसेंट, सोलह परसेंट या चौबीस परसेंट किस में आता है। यहाँ इस payslip में एच आर ए चौबीस परसेंट है। आप लोग एक बार इस बेसिक यानी उनतीस हज़ार दो सौ का चौबीस परसेंट निकालना और कमेंट्स करके ज़रूर बताना कि आपका चौबीस परसेंट कितना आया है और यहाँ इस payslip में चौबीस परसेंट से में क्या फ़र्क आया है, क्योंकि यही फॉर्मूला लोको पायलट, सहायक लोको पायलट्स और गार्ड की सैलरी और को अन्य कर्मचारियों की सैलरी से अलग बना देता है। तो इसको एक बार ज़रूर कमेंट करके बताना कि आपका चौबीस परसेंट कितना बनता है। तो बाकी की आगे की प्रोसेसिंग यानी आगे का अलाउंसेस हम देख लेते हैं। यहाँ पे ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस तीन हज़ार नौ सौ चौबीस रुपये, के एम ए यानी किलोमीटरेज अलाउंस दस हज़ार छः सौ पैंतालीस जो कि पुराना किलो के एम ए के साथ में है, जो नया के एम ए का रेट है उसमें नहीं है। तो ये के एम ए जो होता है वो फिक्स अमाउंट नहीं है, किसी महीने कम या ज़्यादा होता रहता है। सेल अलाउंसेस एक सौ बीस रुपये, नाइट ड्यूटी अलाउंसेस दो हज़ार दो सौ तिरासी रुपये हैं। यहाँ इस मंथ की payslip में जैसा हम देख रहे हैं लीव अलाउंसेस नहीं लिए दिए गए क्योंकि कोई भी लीव ली नहीं गई है। एन एच ए यानी कि नेशनल हॉलीडे अलाउंसेस नहीं मिले हैं क्योंकि इस मंथ की सैलरी में कोई भी एन एच ए नहीं है। तो ये हो गई पूरी सैलरी स्लिप का आपका एनालिसिस। मैं छोटी इसलिए बना रहा हूँ वीडियो को, ज़्यादा लंबी ना बने। दूसरी चीज़, अभी तक हमने यहाँ पे इस सैलरी स्लिप में डेजिग्नेशन नहीं देखा, किसी ने भी अभी तक डेजिग्नेशन, तो मैं वापस अब डेजिग्नेशन की तरफ लाता हूँ। तो देखेंगे यहाँ पे, तो यहाँ आपको डेजिग्नेशन दिख जाएगा जिसमें लिखा हुआ है गार्ड इन ब्रैकेट गुड्स, यानी कि गार्ड मालगाड़ी का। जैसे ये चेंजेस होता रहता है, पैसेंजर मेल बदलता रहेगा, समय के साथ आपके प्रमोशन होते रहेंगे। उसके बाद अब आपको मैं यहाँ ये बता दूँ कि सैलरी जो है वो कौन से मंथ की है, तो ये सैलरी है मार्च 2019 की, जिस समय के डीए जो था उतना दिया गया है। अब बात की जाए कि जिस समय आप रेल को ज्वाइन करेंगे गार्ड की पोस्ट पे, तो क्या आपको इतनी ही सैलरी मिलेगी जैसे अट्ठावन हज़ार की जो मैंने बात की अट्ठावन हज़ार छः सौ अट्ठानवे, तो उस समय जब आपकी बात आएगी तो उस समय सैलरी ज़्यादा होगी। क्यों? क्योंकि के एम ए नए रेट का लगेगा। दूसरी चीज़ डीए जो है उस समय ज़्यादा होगा आज की अपेक्षा। तो इस बात को देखते हुए अगर मैं बात करूं, जब आप ज्वाइन करेंगे तो Goods Guard की जो सैलरी आपको मिलेगी वो कम से ना कम से कम हर हालत में, बुरी से बुरी हालत में अगर कही जाए साठ हज़ार या उससे ज़्यादा की रहने वाली है। तो आज अगर ये दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है, ये जो जानकारी आपको मिली है वीडियो के द्वारा, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को यार थम्सअप जरूर कीजिएगा। और हाँ, जो मैंने आपको K M A sorry H R A वाली जो बात की है और डी ए की, उन दोनों का कैलकुलेशन करके जरूर बताइएगा कि मार्च में डी ए कितना था तो उसके अकॉर्डिंग आपका डी ए कितना बनना है, और जो एच आर ए यहाँ चौबीस परसेंट है तो उसका डिफरेंस कितना है। तो मैं आपके कमेंट का वेट करता हूँ और हिट द लाइक बटन और से। तो इसी के साथ ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। चैनल पर बने रहने के लिए एक बार फिर से आपका तहे दिल से धन्यवाद।